नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BDP INVESTMENT में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BEARISH ENGULFING PATTERN के ऊपर, जहां पे आप देखेंगे बुलिश जो कैंडल है उसका ओपन और क्लोज एक ग्रीन होना चाहिए। बुलिश कैंडल जो होता है वो ग्रीन कैंडल होता है और जो बेरिश कैंडल होता है उसका जो लेंथ है वो बुलिश कैंडल से तो ज़्यादा ही होना चाहिए और जो उसका क्लोज है वो इसके ओपन के अंदर ही आ जाना चाहिए बेरिश कैंडल के, और उसका जो ओपन है वो इसके क्लोज के अंदर ही आ जाना चाहिए, यानी कि पूरा जो कैंडल है वो कवर हो जाना चाहिए बेरिश का कैंडल। तो ऐसे ही दोस्तों इसको बोलते हैं BEARISH ENGULFING PATTERN। अब इसका एडवांटेज क्या है, तो हम इंस्टा ट्रेड का जो एंजल वन में है वहाँ पे ट्रेड करके हम देखेंगे बेल का हमें स्टॉक सिलेक्ट करना है। हमने बेल में ये देखा था जब ये पैटर्न बना तो फिर क्या हुआ वो देखने की कोशिश करते हैं। तो ये जो हमारे पास डेली चार्ट है और वहाँ पे आप देखेंगे भेल में तो आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों कि भेल में पहला ग्रीन कैंडल बना था, फिर उसके बाद रेड कैंडल बना और ये जो दोनों दोस्तों BEARISH ENGULFING PATTERN बना, उसके बाद जो स्टॉक में जो पिटाई हुई है भेल की वो फोर्टी टू रुपीज़ तक की हुई है और उसके बाद स्टॉक में अपवर्ड मूवमेंट आना स्टार्ट हो गया। तो यानी कि यहाँ पे सपोर्ट लेवल तक आया, ये पचास फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास बना था, ऑलमोस्ट दस रुपये का गैप आपको नीचे के एंड पे मिला। तो ऐसे ही दोस्तों पावरफुल है ये स्ट्रेटेजी। इस वीडियो में जो हमने डिस्कस किया है भेल का नाम, वो सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए है, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है।